हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? स्वागत है आप लोगों का मेरे ब्लॉग में। तो जी सुबह से वीडियो शुरू किया अपना और एक साइड में मैंने चाय बनने के लिए रख दी है और ये बना रही हूँ मैं डोसा। और डोसा मैंने सूजी का बनाया क्योंकि जो फटाफट से बनने वाला होता ना दस से पंद्रह मिनट में, तो वही वाला मैं बना रही हूँ। ये मेरी सब्जी बची हुई है रात की, तो वो भी काम आ जाएगी क्योंकि इसमें जो भरने का होता है ना मसाला डोसा जो होता है उसका बैटर मैंने तैयार नहीं किया। आलू बचे हुए थे इसलिए फिर मैंने सोचा गांव से लस्सी भी आई है तो सूजी में ही मिक्स करके और डोसे बना लेते हैं। तो सुबह का नाश्ता हो गया ये हमारा। अभी बस चाय डाल रहे हैं और मैं बना रही हूँ गर्मा गर्म डोसे बच्चों के लिए। और गुड्डू के पापा करा रहे हैं मेरी हेल्प, बच्चों को दे के आ रहे हैं और गर्मा गर्म मैं बनाती जा रही हूँ, वो डोसा भी दे रहे हैं। उसके बाद करेंगे हम दोनों नाश्ता। और डोसे मेरे करारे करारे से बन रहे हैं। मैं सेक रही हूँ तो आप लोगों को पता भी चल रहा होगा देखने में। और गर्मा गर्म ऐसे खाते हैं ना करारे से डोसे तो अच्छे लगते हैं। तो गांव से जो लस्सी आई थी ना, मैंने उसमें कढ़ी बना ली थी। तो कढ़ी मेरी कम बनी थी, कम बनाई थी मैंने क्योंकि बच जाती है फिर, तो इसलिए फिर वो लस्सी उसमें कम डली। तो फिर मैंने सोचा चलो इसके डोसे भी बना लेती हूँ। और लस्सी भी ना ज़्यादा खट्टी हो गई थी क्योंकि डिग्गी में डाल के लेके आए ना वो तो गर्म हो गई थी रखी रखी, उसकी वजह से एकदम खट्टी हो गई थी। तो फिर मैंने लाते ही फ्रिज में रख दी और कढ़ी बन गई मेरी। और दूसरे दिन मैंने डोसे बना लिए और साथ में आलू की सब्जी। तो अभी नाश्ता वगैरह सब हो गया, मैं नहा के आई हूँ, सर धो लिया अच्छे से और उसके बाद लगी हूँ मैं अपने कामों में, क्योंकि सुबह सुबह नहा लेती हूँ ना मैं तो काम मेरा समझो आधा ख़त्म हो गया। क्योंकि कई बार क्या होता
अरे ये कॉफी के पाउच इतने सारे ले आया गुड्डू।
दस है। दो दो वाले।
डब्बी भी ना आते की?
डब्बी मोल में मिलती है सही सस्ती थोड़ी।
तो अभी किचन संभालूंगी। नाश्ते के बाद किचन बहुत ज़्यादा फैल जाती है। रात को आटा जो लेके आए थे वो यहीं पे रखा, वो भी मुझे ट्रांसफ़र करना है। आटे का डब्बा तो धोऊंगी नहीं क्योंकि मैंने पिछली बार धोया था, तो उसको ना साफ़ करके आटा ऐसे ही डाल दूँगी। ज़रूरत नहीं है अभी धोने की क्योंकि एक महीने में, डेढ़ महीने में, दो महीने में हम धोते हैं ना तो चल जाता है काम। इतना भी नहीं है कि वो हर बार धोना ज़रूरी है। तो दो तीन बार मैं डाल लेती हूँ उसमें आटा, उसके बाद ही फिर डब्बा धोती हूँ बीच बीच में, ऊपर से साफ़ कर देती हूँ तो एकदम साफ़ रहता है। तो प्याज भी लेके आए थे, प्याज भी मुझे डाल के रखनी है। कई सारी चीज़ें ख़त्म हो रही थी तो कल मार्केट गए ना तो मैं लेती हुई आई। और लास्ट महीने में होता कई बार आटा भी ख़त्म हो जाता है, सारी चीज़ें धीरे धीरे हो जाती है तो फिर दोबारा लानी पड़ती है। तो बस ये आटा मैं इसमें डाल के रख दूँगी।
और कई सारी चीज़ें होती है ना तो कुछ तो भूल भी जाते हैं लाने के लिए, बाद में याद आती है कि ये भी मंगाना था, ये भी मंगाना था। फिर जो ध्यान रहा वो तो मैं लेके आ गई साथ में जाके, और जो <laughs> रह गया होगा वो बाद में याद आएगा, क्योंकि मुझे खिचड़ी बनानी थी दोपहर में, तो अभी याद आई खिचड़ी बनानी थी, तो दाल तो मैं लेके नहीं आई। तभी तो मैं कह रही हूँ जब चीज़ें ख़त्म हो, मतलब जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है ना, यूज करते हैं, तब याद आती है कि हमें ये चीज़ भी लानी थी, ये भी लानी थी। तो दाल मैं यहीं से मंगा लूँगी और आटा मैंने इसमें डाल के रख दिया। और नीचे से ना सारी सफाई करनी है क्योंकि बहुत ज़्यादा फैला हुआ लग रहा है। और झाड़ू भी लगा दूँगी साथ के साथ, क्योंकि डब्बा निकाल दिया ना मैंने, तो साथ के साथ झाड़ू भी लग जाएगी। और सुबह की झाड़ू अभी लगी भी नहीं है मेरी, तो किचन से मैंने शुरू किया ना, तो मैं सोच रही हूँ झाड़ू भी साथ के साथ लगा दूँ और सामान हटा के अच्छे से सफाई भी हो जाएगी। दो तीन दिन में एक बार मैं कर देती हूँ, रोज़ करने की तो ज़रूरत नहीं है। सामान हटा के साफ़ ही रहता है नीचे, तो दो तीन दिन में सामान हटा के झाड़ू पोछा कर देते हैं ना, तो आराम से एक दो दिन मेरा चल जाता है, रोज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो बस मैंने ये ढक्कन साफ़ कर दिया डस्टर से और डब्बा भी कर दूँगी, उससे ही अच्छे से क्लीन हो गया ये। और बस आटे के ही हाथ लगते हैं, मेरे ही लगते रहते हैं ज़्यादातर, क्योंकि मैं आटा भेती हूँ ना और कई बार कम रह जाता तो वो हाथ लग जाते हैं। आटा भिगोते भिगोते अगर लगाओ तो तो धब्बे से हो जाते हैं, तो इसीलिए साफ़ कर देना चाहिए। मैं साथ के साथ इसे साफ़ करके तो चलिए जी, फटाफट से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, एक लाइक कर देना आप, क्योंकि आप भूल जाते हो तो इसलिए मैंने याद दिला दिया। और जो भी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो आगे वीडियो कंटिन्यू करते हैं अपनी, बस डब्बा फटाफट साफ़ करके रख दूँगी। और बर्तन भी रहते हैं, अभी बर्तन भी धोने हैं। काम तो मेरा आज सारा ऐसे ही है, बस फटाफट से उठी थी, वैसे उठी तो जल्दी थी और लग गई थी अपने कामों में, फटाफट से काम निपटाने थे और सफाई भी अच्छे से करनी थी। मैं सोच रही थी बाहर से भी धो दूँ, लेकिन आज नहीं धुल पाएगा, कोई बात नहीं। आज काम ज़्यादा भी हो गया था मेरा, बहुत ज़्यादा काम बढ़ गया था। डस्टबिन भी मैंने धो के रखे दोनों, और वो भी बाहर सुखा के आ रही हूँ मैं। तो छोटी छोटी चीज़ें ना ऐसे निकल जाती है घर में, आप लोगों को भी पता है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ काम निकलता ही रहता है। तो ऐसे होता कि कुछ आज कर लिया, कुछ कल कर लेंगे, तो ऐसे अपना काम धीरे धीरे हो जाता, समेटने में आ जाता है। ये रैक खाली हो गया, इसे भी साफ़ करके इसमें प्याज भर के रख दूँगी। खाली कर दिया था मैंने पूरा, इसमें आलू भी नहीं बचे मेरे, आलू भी लेके आने हैं। मैं इसे देख रही थी, ये निकलती होगी ना, तो इसे मैं सोच रही थी धो के और फिर दोबारा सेट कर दूँ, पर इसमें जो बड़े बड़े से डंडे लगे हुए थे ना, वो साथ में ही आते निकल के, तो इसलिए फिर मैंने इसे ना ऐसे ही साफ़ कर दिया डस्टर से, और इसमें आलू भर के रख दूँगी। और गुड़िया अपना मुँह धो रही है सुबह सुबह, बस अब सो के उठी है ये। मैंने भी अपना सुबह सुबह काम शुरू कर दिया कि जितना जल्दी निपटा ले उतना ही अच्छा है। तो बस इसमें प्याज देख देख के मैं डाल रही थी, कुछ ख़राब तो नहीं है, मतलब या तो ऐसा होता ना, एक प्याज ख़राब होती है तो सारी ख़राब हो जाती है, इसलिए देख के और अच्छे से साफ़ करके डालनी पड़ती है। तो बस मैंने वही चेक किया और फटाफट से इसमें प्याज ट्रांसफ़र कर दी रैक में। और गुड़िया कुछ ना कुछ बात करने आ जाती है। जब भी मैं एडिटिंग करती हूँ ना, ये बीच में परेशान ज़रूर करती है। और मेरा फ़ोन भी गिर गया था, आप लोगों को दिखा होगा। तो फ़ोन आज, आजकल ना मेरा कई बार गिर चुका वीडियो के चक्कर में। और पीछे से ना ये दोबारा टूट गया, मैंने इसकी स्क्रीन भी चेंज कराई थी। तो बस मैंने सामान हटा के भी झाड़ू लगा दी सारे में अच्छे से और पूरे किचन में भी लगा दूँगी। दोनों रूम में भी लगानी है, पूरे घर में ही लगानी है अभी तो, क्योंकि कुछ भी काम नहीं हुआ। बस सुबह सुबह उठ के मैं नाश्ता बना के इसी में लग गई थी और सुबह पार्क भी चले गए थे हम लोग। तो पार्क से आने के बाद चाय बनाई एक बार और और फिर बच्चों को उठाया, इन्होंने अपना हाथ मुँह धोए, नाश्ता वास्ता किया। उसके बाद फिर मैं अपने तो बस अभी मैं किचन में आई हूँ और पूरा घर अच्छे से क्लीन करके सारी झाड़ू वाड़ू लगा के पूरे में अच्छे से, और उसके बाद आई हूँ किचन में और बर्तन भी अभी मुझे धोने हैं। तो पहले मैं दलिया इसे ना भून के रख लूँगी, क्योंकि दलिया जब बनाना होता ना तो थोड़ा सा लो और फटाफट बना दो, भूनने का झंझट ही नहीं रहेगा। तो मैं ऐसे इकट्ठा भून के रख लेती हूँ और ऐसे ना ख़राब भी नहीं होता, चाहे मेरा कितने भी दिन तक रखा रहे दलिया ख़राब नहीं होगा, चाहे बारिश हो कुछ भी हो, भून के रख लेते तो ख़राब नहीं होता ना। तो इसलिए मैं इसे भून के रख देती हूँ और फिर थोड़ा सा लो और बना दो। तो ये भी थोड़ा सा बचा हुआ था, ये भी इसी में डाल लिया मैंने, पहले का माँ लेके आई थी, ये गाँव का है, और एक पैकेट मैंने यहीं से मंगाया दुकान से। तो दोनों मिक्स कर लिए मैंने और इनको भून के डब्बे में भर के रख लूँगी और उसके बाद बर्तन वगैरह धो लूँगी और जो किचन की साफ़ सफाई है वो सब बाद में कर लूँगी। और कुछ सब्सक्राइबर का कमेंट भी आता है कि आप ना पीछे पीछे से वीडियो ज़्यादा बनाते हो, सामने कैमरा रख के बनाया करो, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा सामने की तरफ खड़े होके भी वीडियो बनाई अपना दलिया भूनते भूनते। तो कई सारे कमेंट आते हैं तो मैं पढ़ती हूँ, अच्छा लगता है, अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए आप लोग और मैं उनको रीड करूँगी। तो जो कमेंट मुझे पसंद आएगा तो मैं वीडियो में भी बोलूँगी। और जो कुछ अच्छी चीज़ें लगती है आप लोगों को, जो बुरी लगती है वो आप लोग शेयर कर सकते हो मेरे साथ कमेंट के ज़रिए। तो बस मेरा दलिया भी भुन गया और गैस को मैं बंद कर दूँगी और इसको ना ठंडा होने दूँगी। थोड़ी देर ठंडा करने के बाद फिर इसको डब्बे में भर के रख दूँगी। और अभी मैं दलिया भून रही हूँ ना तो इसकी खुशबू इतनी अच्छी आ रही है, बहुत अच्छी खुशबू आती है ना अगर हम हलवा बनाते हैं, दलिया भून के रखते हैं, ये खुशबू मुझे अच्छी लगती है किचन में। और आजकल ना मुझे लग रहा कि मेरा थोड़ा सा वेट बढ़ रहा, तो इसलिए ना मैं दलिया लेके आई हूँ कि दलिया खा लिया करूँगी एक टाइम तो। तो इसीलिए मैंने दलिया भून के रख लिया काफ़ी सारा मंगा के, क्योंकि हम पहले से पहले कंट्रोल करते हैं ना थोड़ा बहुत तो तभी हो पाता है। एज के मतलब जितनी भी एज होती जाती है ना तो उतना ही वेट बढ़ता जाता है। और रात के टाइम ना हल्का ही खाना खाना चाहिए। मुझे दलिया इतना पसंद तो नहीं है, पर मैं सोच रही हूँ कि रात के टाइम थोड़ा बहुत बना लिया करूँगी अपने लिए और हल्का फुल्का सा रात को खा लिया फिर छुट्टी। और सुबह नाश्ते में भी बना लो तो अच्छा लगता है। बच्चे तो खाते नहीं हैं, पर दूध के साथ भी अच्छा लगता है, वैसे इतना बुरा भी नहीं लगता। तो मैं दूध के साथ खा लेती हूँ और ज़्यादातर मैं मिर्ची वाला बनाती हूँ तो वो मैं खा लेती हूँ। तो उसमें अगर दूध में चीनी डाल के भी बना खा लो या ऐसे फीका नमक वाला भी खाते हैं तो सही लगता है। तो अभी इस डब्बे में भर के रखूँगी। और दलिया ना ठंडा तो हो गया था, फिर मैं चम्मच को ना गिला था चम्मच चम्मच पूछ के मैंने अच्छे से और दलिया इसमें भर दिया डब्बे में। और दलिया इतना गर्म था मेरा डब्बा पिघल गया, बाद में देखा मैंने। <laughs> तो फिर मैंने दोबारा सारा निकाल दिया और डब्बा हो गया मेरा ख़राब। तो अभी मैं दूसरा डब्बा लूँगी, पर इसे अच्छे से ठंडे होने दूँगी, इस बार नहीं डालूँगी डब्बे में। तो मैंने इसको ऐसे ही रख दिया।
तो अभी सारा काम कर दिया और बाहर हो रही है बहुत ज़्यादा गर्मी, कल रात से ही हो रही है। वैसे तो हवा चल रही है लेकिन अंदर काम करने हैं तो गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही है। गुड़िया गई है नहाने के लिए। गुड़िया पानी कम है, पानी चला लियो, बर्तन धो लिए, कहीं बैठी रह जा पानी।